तो बच्चे अब हम करने वाले हैं 15 कुश्चन और बड़ा ही easy कुश्चन लिए देखिए जी बहुत प्यार से हम इसको देखेंगे तो यहां के कह रहा है इन adjoining figure जो मेरा इक बी है इस पर्पर्पेंडी कुलर टूबी यहां पे लुएं जो ओ यह पिखनें गना इए लिन के पर्पंडिकुलर तो यहां पे प्रपंडिकुलर नंना है यह इंगल तो 모든 करने अबकर ए इहां पे कहे रहा क्न सा देखिए जो डी यह यह cag番ी िदे हैं यहống मेला बी-सी के परपेंडिल है, तो ओविसी बात यह 90 है, यह भी 90 है, यह भी 90 है, ठीक है, तो मुझे प्रूव यह करना है, तो सबसे पहले तो मैं चाहिए कर सकता हूँ, इन दोनों ट्राइंगल को क्या करूँगा, सिमिलर प्रूव करूँगा, तो देखो, मैं क्या करता हूँ, बना दिया, ठीक है ना, अब मुझे कुछ नहीं करना, इन दोनों को सिमिलर प्रूफ करना ही कोशिश करनी है, तो बस में कर लेता हूँ, अब देखें, यह 90 है, तो यह ओविसी बात है, equal halves में कटेगा, यह 90, तो यह 45 हो जाएगा, और यह भी हमारा 45 हो जाएगा, ठीक है ना, यहां मैं direct इसको देखके बोल सकता हूँ कि भाई, जो angle E है, is equals to angle C है, each 90 degree, ठीक है, और यहां पे देखें, angle B और angle B, same angle B, common angle लिख देता हूँ, ठीक है, यह इसका reason लिख देता हूँ, तो देखो, अगर दो angle equal हो गई, तो ओविस से बातें, तीसरा equal हो गई, तो मैं यह बो D, E, B is similar to, is similar to, B, C, A, ठीक है, is similar to B, C, A, ठीक है, यह वाला, इसके corresponding side में, यह वाला, इसके corresponding side में, और C वाला, E वाले के corresponding side में, तो देखें कितना easy हो गया है, मिले, ठीक है, अब मुझे क्या निकालना है, देखें, जो proof करना होते है, उसको बड़े चलाकी से मुझे proof करना है, तो देखो, अगर यह दोनों similar हो गए, तो बड़ा easy है, फिर तो proof करना, तो देखो, मुझे पहले proof क्या करना है, यहापे पहले मैं लिख देता हूँ, to prove, और proof को मैं कैसे चलाकी से करूँगा, देखो, BE upon DE equals to AC upon BC अब ध्यान से देखिये हैं, मैं कैसे इसको करना वाला हूँ, यहापे मैंने लिख लिख लिया है, तो मुझे पूरूफ करना था, अब मैं नीचे आता हूँ, अब देखे, मैं क्रोस्पोंडिंग साइड लिखूंगा, तो BE, देखो, यहाँ पे नीचे का है DE, अब यहाँ यहाँ पे लिख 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 ल तो दिमाग लगा दिया, ठीक है, यह यहां आने वाला है, तो बी-ई पे क्या लगाओगे आप ऐसा, बी-ई पे देखो, तो देखो, अगर मैं यह A-C, अगर मैं इस B-E के नीचे A-C रखता, तो देखो, अगर मैं इसको क्रॉस्प करूँगा, तो यह इसकी नीचा यह देखो, यह A-C उपर आजाएगा, तो बच्चा क्या सिर्फ मेर पे B-C, तो मैं यहां पे क्या लिख लूँगा, तो देखो, मैं ऐसे एगर कर कुछ कर लूँगा इसको, इसको देखो, तो देखो, टू प्रूफ से ही मैंने यह निकाल दिया, तो B-E अपॉन A-C इकोल इस तो D-E अपॉन B-C के कोर्सपोंडिंग साइड में, तो जो B-E है, तो B-E जो है, इसको क्रॉस करोंगे, तो यह आजाने वाले है, तो देखो, जो मुझे प्रूफ करना होता है, तो प्रूफ करना होता है, सबसे पहले तो मैं सीमिलर करता हूँ, दोनों ट्राइंगल को अगर अगर एक वार दोनों ट्राइंगल से सिमिलर हो गए, फिर तो आपको कोई दिक्कत करने की बात ही नहीं, क्योंकि यह किस से हो रहा है, अगर अगर आपने सिमिलर कर दिया तो तो प्रूफ देखो और उस पे कुछ ऐसा जुगार लगो कि यह एकॉल जैसे आजाए, ठ बड़ा easy concept था ठीक है ना तो चलो अब हम हम next question देखते हैं